हेलो फ्रेंट्स लेवकाम बैक तो मैं चैनल आम अर्ष्टना एं मैं चैनल इस अर्ष्टना मेक ओवर एंड हेल्दी हैर्ष्ट इस न्यू वीडियो ओंब्रे नील आर्ट विट ग्लीटर सबसे पहले हम अपने औरिजनल नेल्स को अच्छी तरीके से पट कर देंगे इसको कट करने के बाद हम क्यूटिकल पुछर से पुछ करेंगे और इसके बाद जो डेड़ स्किन से हम रिमूव करेंगे आप मसा बफर की हैर्प से पच्छी दिख से पुछ एंगे ताकि था साज हमारा इसस हो था सबस्ट हो जाए जाए यह हमने स्मॉल ब्रश लिया आए जिसकी हैप से अरे डस्पार्टिकल को ख्लीन कर देंगे बलकुल क्लीन सॉसेस कर देंगे अब कोई भी नॉर्मल सा फेक इसे स्टेक कर देंगे हैं इसा भी फेक नियल टिप्स ले सकते हैं कोई कमपल्सरी नहीं कि आप किसी एक ब्रैंड का लें करिसे से सकते हैं इसा घ्म पार है यह एज कॉटर जिसे हम जो एक्सेस टिप्स है इसको हम कट करके हटा देंगे जितना हमें लेंग्ट चाहिए हम उसकी साफ से रखेंगे बाकी एक्सेस को कॉट के रिमूव कर देंगे अब हमें जिस भी शेप का नेर शेप चाहिए हम उसे शेप का दे देंगे साहार बफर के हैं अब जो सा भी चाहिए जो सा शेप दे सकते हैं हम ने इसको बफ भी करते जाएंगे जो हमारे शेप टेप से उसको मची देख से बफ भी करते जाएंगे हाट बफर की हैब से इसके वाद स्वाद शॉफ बफर से करेंगे झाल करते हैं झाल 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 तो झाल झाल यह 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 बड़े लगे अब जैसे कि आप देख रहा है हमने 60 seconds के लिए UV Lamp में रख रहा है इसे ड्राय होने के लिए नाव अगेन हम लोग इस पर second coat apply कर रहे हैं same shade का आप इसके जाप पर कोई साथ ही जेल पर ले सकते हैं कोई hard and pass rule नहीं है कि आप same चीजी same brand का लें इस कोड के अलावा अगेन हम फिर से UV Lamp में रखेंगा है यह हमने अगेन UV Lamp में रखा फर 60 seconds कर दो हम दो दो आए में आपने इस पर लेंच आप हैंजी बचाए सिन और नहीं है भी आप सपोंज लेंगे उस फों आप सब्सक्राइब एक पीछ नियुटर नेल पेन लगाया है इसे सब्सक्राइब कोसा दो आप में लिए सकते हैं अब लिए नीज नेल पेन एक वह डाइब करेंगे वह बड़ा साइस का स्पोंज शैश्री न्यू वन इस वज़े से अपको सिफ उल्लियों पर अच्छी तरीके से ड़ाइप करना है जिस थाइप झालब यप्र अच्छी व्ज़ईगार हो प्लियों प्लिके से अपको सिए व disaster को अच्छी है झाल स्पू अब यह हमारे सारी मुल्यों पर हो चुका है अब इसे हमने फिर से 60 सेजंस के लिए UV लैंप में रखा है जूकि सन एक्स फाइव मैक्स का है मेक रिएट का आपको इसे भी ले सकते हैं 50 वाट तक का हमें यह सीम प्रोसेस दो बार रिपीट करना अगें हम कलर ग्लिटर लगा करके अगें 60 से के लिए रखेंगे यूवी लैंप में आप 60 सेकेंड्स हो गया है अब हम इसके उपर हम टॉप कोट लगाना बहुत ही कम पज़री है आप चैने देख सकते हैं इसे जो शाइन आती है नो बहुत ही अच्छी होते हैं इसको लगाने के बाद हम अगें 60 सेकेंड्स के लिए यूवी लैंप में रखेंगे इसके बाद आप रिजर्ड को देखना इसके बाद हम इसके बाद ही अच्छी होते हैं अच्छी होते है यह तो पॉट लगाने के बाद यूवी लैंप में रखना बहुत ही ज्यादा जरूरी क्योंकि अब अब तक आप यूवी लैंप में नहीं रखेंगे इस उखेंगा हूँ यह जेर्णल परेंड है हम इसको 60 सेकंद्स के रखा है यूवी लैंप में now you can see the result it's a glitter ombre nail art it looks so pretty please do like share and subscribe my channel thank you so much for watching my channel baby I try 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 baby I try